नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, लेखपाल की परीक्षा के लिए हम जो कृषि का टॉपिक स्टार्ट किए थे उसका जो आखिरी वीडियो उसको आज हम कंप्लीट करेंगे। इसके साथ ही आपका जो कृषि का टॉपिक है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। टोटल पाँच वीडियो हमने अपलोड किए हुए हैं कृषि के। इन पाँच वीडियो को आपको बिल्कुल ध्यान से अटेंड करना है, बिल्कुल ध्यान से देखना है, क्योंकि इन पाँच वीडियो में से आपकी लेखपाल की परीक्षा में लगभग पाँच से छः प्रश्न तो डेफिनेटली देखने को ही मिलेंगे। तो इन पांचों वीडियो को आपको बिल्कुल ध्यान से फॉलो करना है। इसकी जो सेपरेट प्लेलिस्ट है मैं आप बना दूंगा अपने चैनल पे, उस प्लेलिस्ट के माध्यम से आप सिंपली इन पांचों वीडियो को देख सकते हैं। तो आज का जो सेशन है, आखिरी सेशन आइए उसको कंप्लीट कर लेते हैं और देख लेते हैं कि आज का जो हमारा आखिरी वीडियो है इसमें हमने कौन-कौन से बेहतरीन प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर यहाँ पे आप देख रहे हैं, आपको बताना है कि जो बृहद सिंचाई योजना होती है इसके अंतर्गत कितने हेक्टेयर भूमि पूछी जा रही है, कितने हेक्टेयर या उससे अधिक कृषि भूमि के लिए सिंचाई की योजना बनाई जाती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो बृहद सिंचाई योजना के अंतर्गत जो दस हजार हेक्टेयर या उससे अधिक की कृषि भूमियां होती हैं उनके लिए सिंचाई की योजना बनाई जाती है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, दस हजार या उससे अधिक कृषि भूमि के लिए सिंचाई की योजना बनाई जाती है बृहद सिंचाई योजना के अंतर्गत। तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। बृहद सिंचाई योजना के अंतर्गत आपकी आ जाती हैं बड़ी-बड़ी नहरें जो होती हैं उनके द्वारा सिंचाई की जाती है, बड़ी-बड़ी नहरें। इसके अलावा आप ध्यान दीजिएगा जो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं होती हैं इनको भी बृहद सिंचाई योजना के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। वहीं अगर हम बृहद सिंचाई, सिंचाई योजना के बाद मध्यम सिंचाई योजना की अगर हम बात करें तो आपकी जो मध्यम सिंचाई योजना होती है, मध्यम सिंचाई योजना के अंतर्गत क्या होता है, इसके अंतर्गत होता है आपका दो हज़ार से लेके दस हज़ार हेक्टेयर तक की जो कृषि भूमि होती है उसके लिए सिंचाई की योजना बनाई जाती है। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। वहीं लघु सिंचाई योजना के अंतर्गत क्या होता है, लघु सिंचाई योजना के अंतर्गत होता है आपका दो हज़ार हेक्टेयर से कम की जो कृषि भूमि होती है उनके लिए सिंचाई की योजना बनाई जाती है। तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है, दो हज़ार से कम हेक्टेयर वाली जो भूमियाँ होती हैं उनके लिए जो है लघु सिंचाई योजना के अंतर्गत जो है सिंचाई की योजना बनाई जाती है। तो तीनों के बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना की शुरुआत कब की गई? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो आप ध्यान दीजिएगा, आपकी जो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है इसकी जो शुरुआत है एक अप्रैल सन दो हज़ार पंद्रह में की गई थी। ऑप्शन आपका जो ए है हंड्रेड परसेंट सही है, एक अप्रैल सन दो हज़ार पंद्रह को। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, निम्नलिखित में से किस में मतलब किसके माध्यम से यहाँ पे आपको सिंचाई के कुछ इंपॉर्टेंट स्रोत दिए गए हैं, सिंचाई के कुछ और सिंचाई के कुछ साधन दिए गए हैं। इन साधनों में से आपको बताना है कि वह कौन सा साधन है जिससे सर्वाधिक मात्रा में भारत में सिंचाई की जाती है। काफी इंपॉर्टेंट है प्रश्न है।
तो ये सभी आपके जो सिंचाई के साधन दिए गए, इनमें से जो आपका ऑप्शन ए है कुएं और नलकूप का, इससे जो है भारत में सर्वाधिक मात्रा में सिंचाई की जाती है। तो ऑप्शन आपका जो ए है बिल्कुल सही है। कुओं और नलकूपों के माध्यम से भारत में लगभग इकसठ परसेंट जो एरिया है भारत का सिंचित एरिया, उसकी पूरी सिंचाई की जाती है कुओं और नलकूपों के माध्यम से। तो ऑप्शन आपका ए हंड्रेड परसेंट सही, आप इसे ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे ये टेबल आपको घोल के पी जाना है, इस टेबल को आपको बिल्कुल ध्यान से देखना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कुएं और नलकूपों के द्वारा जो है भारत में लगभग इकसठ परसेंट जो एरिया है वो उसकी सिंचाई की जाती है। नहरों के द्वारा चौबीस परसेंट जो एरिया भारत का उसकी सिंचाई की जाती है। तालाबों के द्वारा जो है कृषि भूमि जो होती है वो दो दशमलव नौ सात प्रतिशत उसकी जो सिंचाई है वो तालाबों के द्वारा की जाती है। उसके बाद अन्य साधनों के माध्यम से लगभग दस दशमलव नौ एक प्रतिशत एरिया को की सिंचाई की जाती है अन्य साधनों के माध्यम से। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। वहीं कुओं और नलकूपों के द्वारा सिंचाई के मामले में सर्वाधिक ज़्यादा जो सिंचाई आपको मिलेगी उत्तर प्रदेश राज्य में, यानी कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो सिंचाई है वो नलकूपों और कुएं के माध्यम से की जाती है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। वहीं तालाबों के द्वारा जो है सबसे ज़्यादा जो सिंचाई है वह तमिलनाडु राज्य में देखने को मिलती थी। ये दोनों फैक्ट आपको याद रखने हैं, भूलने नहीं है। इसके अलावा और सभी राज्य हैं जहाँ पे इनके माध्यम से सिंचाई की जाती है, इनको भी आप एक बार देख लीजिएगा। इसके बाद अगला यहाँ पे प्रश्न है, नलकूपों के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किस राज्य में की जाती है? तो मैंने आपको अभी बताया है नलकूपों के द्वारा जो है सर्वाधिक मात्रा में जो सिंचाई है देखने को मिलती है उत्तर प्रदेश राज्य में, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, इस टेबल को आप देख लीजिएगा एक बार। और अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, भारत में तालाबों के द्वारा सिंचाई सर्वाधिक किस राज्य में की जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो भारत में तालाबों के द्वारा जो है सर्वाधिक सिंचाई मैंने आपको अभी बताया था तमिलनाडु राज्य में की जाती है, यानी कि ऑप्शन आपका जो ए है बिल्कुल सही है, तमिलनाडु राज्य में भारत में तालाबों के द्वारा जो है सबसे अधिक मात्रा में सिंचाई देखने को मिलती है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, तमिलनाडु। यहाँ पे अगले प्रश्न में ड्रिप इरिगेशन यानी कि ड्रिप सिंचाई के संदर्भ में कुछ कथन दिए गए हैं, आपको बताना है कि इसमें से कौन सा कथन सही है ड्रिप सिंचाई से जुड़ा हुआ। तो चलिए पहले कथन को देख लेते हैं। पहला कथन हमारा क्या कह रहा है, इस सिंचाई पद्धति के द्वारा पानी को पौधों की जड़ों पर बूंद बूंद करके टपकाया जाता है। तो बिल्कुल सही कथन है। आपकी जो ड्रिप सिंचाई होती है उसमें क्या होता है, जो पानी होता है उसको पौधों की बूंदों, पौधों की जड़ों पर बूंद बूंद करके टपकाया जाता है। तो ऑप्शन आपका जो पहला कथन बिल्कुल सही दिया गया है। दूसरा कथन क्या कह रहा है, इस विधि के तहत फसल को पानी धीमी गति से या रोजाना या एक दिन छोड़कर दिया जाता है। तो दूसरा कथन भी आपका बिल्कुल सही दिया गया है। ड्रिप इरिगेशन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट है मैंने ऑलरेडी कवर कर दिया है, आप मेरा पिछला वीडियो जरूर देख लीजिएगा।
इसके बाद अगला है इंपॉर्टेंट कथन दिया गया है, इस पद्धति की जो खोज है इजराइल से मानी जाती है। तो तीसरा कथन भी आपका बिल्कुल सही है, यानी कि ड्रिप इरिगेशन से संबंधित जो यहाँ पे तीनों कथन दिए गए हैं बिल्कुल सही दिए गए हैं। तो ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही हो जाएगा, इनमें से सभी। तो इसको आप देख लीजिएगा एक बार, काफी इंपॉर्टेंट यह प्रश्न है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे आप क्या कह रहा है देख लीजिए, हरियाली योजना का संबंध आपका जल प्रबंधन से है। तो आपको बताना है कि यह जो आपकी हरियाली योजना है इसकी जो शुरुआत है कब की गई थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो हरियाली योजना का जो प्रारंभ है, हरियाली योजना के का जो शुभारंभ है किया गया था आपका सन 2003 में। ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही है, सन 2003 में हरियाली योजना को शुरू किया गया था। इस हरियाली योजना का संबंध आपका है जल प्रबंधन से। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा कि हरियाली योजना से संबंधित होगी हरियाली से होगी, नहीं, लेकिन नहीं, इसका संबंध इसके शब्द पे आप मत जाइएगा, इसका संबंध यहाँ पे होता है जल प्रबंधन से। तो आप इसको कंफ्यूज आपको नहीं होना है, जल प्रबंधन इसका राइट आंसर है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, निम्नलिखित में से किस पद्धति के अंतर्गत जल के साथ उर्वरकों को मिलाकर सिंचाई प्रक्रिया की जाती है? काफी इंपॉर्टेंट है प्रश्न है। तो वह कौन सी पद्धति है जिस पद्धति के अंतर्गत जल के साथ उर्वरकों को मिलाकर सिंचाई की जाती है? तो इस पद्धति को हम कहते हैं फर्टिगेशन, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही है। फर्टिगेशन क्या होता है? फर्टिगेशन के अंतर्गत होता है जल के साथ उर्वरकों को मिलाकर सिंचाई को अंजाम दिया जाता है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन जो आपका बी है बिल्कुल सही है। इस, इस विधि के अंतर्गत जो जल होता है, जल और खाद का जो है, जल और उर्वरकों का जो है अधिकतम उपयोग हो पाता है इस विधि के अंतर्गत। आप इसे ध्यान दीजिएगा। तथा इस विधि की जो खोज है इजराइल से मानी जाती है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, इस विधि की जो खोज है आपकी इजराइल से मानी जाती है। तो ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही है, फर्टिगेशन। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, इसकी खोज इजराइल से मानी जाती है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा क्या कह रहा है देख लीजिए। और भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किसे आधुनिक भारत का मंदिर कहा था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो प्रधानमंत्री आपके जो जवाहरलाल नेहरू थे, इनके द्वारा जो है आधुनिक भारत का मंदिर किसे कहा गया था? तो जो बहुउद्देशीय परियोजनाएँ थी इनको जो है आधुनिक भारत का मंदिर कहा गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। तो ऑप्शन आपका जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा, बहुउद्देशीय परियोजनाओं को जो है आधुनिक भारत का मंदिर कहा गया था किसके द्वारा? तो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यह प्रश्न है। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी स्वतंत्र भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो आप ध्यान दीजिएगा, स्वतंत्र भारत की जो सबसे पहली बहुउद्देशीय परियोजना है इसका नाम है दामोदर घाटी परियोजना, यानी कि ऑप्शन जो आपका बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। दामोदर घाटी जो परियोजना है यह स्वतंत्र भारत की पहली परियोजना है। तो आप इसे याद रखिएगा। इस परियोजना के अंतर्गत दामोदर नदी, इसके अलावा उसकी जो सहायक नदियां हैं बराकर हो गई, कोनार हो गई, बोकारो पर जो है इन नदियों पर बांध बनाकर जो है इस परियोजना को बनाया गया था। आप इसे ध्यान दीजिएगा, जो आपकी दामोदर घाटी परियोजना है इसके अंतर्गत जो है आपको दामोदर नदी मिलेगी। दामोदर नदी के अलावा इसकी जो सहायक नदियां हैं जैसे आपकी हो गई बराकर हो गई, कोनार हो गई, इन पर जो है बांध बनाया गया है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तथा आप ध्यान दीजिएगा यह जो आपकी दामोदर घाटी परियोजना है यह अमेरिका की टेनेसी नदी घाटी परियोजना पर आधारित है। किस पर? तो अमेरिका की जो टेनेसी, अमेरिका की जो टेनेसी नदी घाटी परियोजना है उस पर आधारित है आपकी दामोदर घाटी परियोजना। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट था। इस परियोजना का जो विस्तार है आपको मिलेगा झारखंड और पश्चिम बंगाल में। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, काफ़ी इंपॉर्टेंट यह प्रश्न था आपका। तो यह हमारा आज का लास्ट प्रश्न भी था। यहाँ से आज का जो आपका जो कृषि का टॉपिक है वो पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। I hope यह जो टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। कल से हम फिर एक नए चैप्टर की शुरुआत करेंगे, एक नए टॉपिक की शुरुआत करेंगे। तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.